शो को भी आगे बढ़ाना है और बहुत सारे दर्शक हैं जिनको हम कह रहे हैं कि अगर आपको भी नई टैक्स रवस्था के कोई सवाल हमसे पूछते हैं या बजट में जिस भी तरह के ऐलान हुए हैं उसमें आपकी जेप पर किस तरह से असर पड़ेगा आपकी फिनांशल प पुछना चाहते हैं तो अपने सवाल हम तक पहुचा सकते हैं हमारे वाटसाप नंबर के जरीए और लगाता है जब से बजट हुआ है तब से आपके सवाल हम शो में शामिल भी कर रहे हैं नंबर आपको हम बता दिये देते हैं 9619873567 ये वो नंबर है जहां पर आप अपने सवाल हमें अभी भी भी भेज सकते हैं आप लाइव अपने सवाल हमें भीज भी है हम लाइव आपके सवाल को शो में लेंगे और हमारे एक्सपर्ट से जो है आपके सवालों के जवाब भी दिलवाएंगे और इतना ही नहीं अगर आप अपनी फिनांशल प्लानिंग भी हम फोन पर लाएंगे लेकिन उससे पहले आपका तारूफ करा दिए कि हमारे साथ आज कौन महमान शामिल हो रहे है Vice and West के CEO हेमन तुस्तगी, Maniaj School के founder अर्णव पंडिया और आप दोनों का स्वागत है इस चर्चा में शुरुवात में करना चाहूंगी दर्शकों के सवालों के साथ क्या मेरे साथ हमारे दर्शक फोन लाइन पर मौझूद है? चलिए, यहाँ पर लगता है कोई हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद नहीं है लेकिन पंकर शर्मा का एक सवाल है अर्णव जी ग्रॉस सालरी इनकी 16 लाग की है, जीपीएफ में 2 लाग करते हैं एनपीएफ में 70,000 रुपे का इनिवेश करते हैं और कितना टैक्स लगेगा उस पर यह आपसे सलाच चाहते हैं अगर हम देखे तो जो ओल टैक्स सिस्टम है, उसमें आपको पहले तो अपने ग्रॉस सालरी से एक जो बेनिफिट मिलता है वो है स्टैंडर्ड डिदक्शन का, 50,000 का आपको वहाँ पर एक स्टैंडर्ड डिदक्शन मिलेगा तो उस हिसाब से 16,000,000 से इनकी सैलरी 15.5,000,000 हो जाएगी, फिर उसके बाद हम आते हैं जो डिदक्शन मिलते हैं सेक्शन 80 के अलग-अलग प्रोविजन के तहत, उसमें सेक्शन 80C में इनको, क्योंकि इनकी कॉंट्रिबूशन देड लाग से उपर जा रही है तो वहाँ पर वो पूरा का पूरा देड़ लाग का बेनिफिट ले सकते हैं और इसके अलावा सेक्शन 80C CD 1B जहां पर नेशनल पेंशन सिस्टम में एक 50,000 रूपीज का एक एक एक्स्ट्रा डिड़क्शन दिया हुगाया है उसका भी ये फाइदा ले सकते हैं क्योंकि उनका NPS का कॉंट्रिबूशन भी 70,000 है जो ये 50,000 को कभर कर देगा तो उन्होंने अपने बारे में क्या वो हेल्थ इंशॉरंस लेते है या कुछ और है वो बताया नहीं है तो हम सिर्फ EC डिड़क्शन पे रहते हैं तो एक एडिशनल 1,50,000 प्लस 50,000 यानि लो लाग का एडिशनल डिड़क्शन है तो जो उनकी सैलरी है टैक्सेबल सैलरी वो 13.5 लाग हो जाती है क्योंकि 15.5 थी 2,500,000 अगर इस 13.5 लाग के पर हम पुराने सिस्टम में टैक्स कैल्पुलेट करते हैं तो एडिशन और हेल्थ सैस के साथ 2,26,200 का फिगर आता है अब इसकी तुरना हम करेंगे नए टैक्स रजीम पे नए टैक्स रजीम में आपको जो बेनिफिट्स मिलते हैं सभी डिड़क्शन के वो यहां पर नहीं मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड डिड़क्शन मिलेगा तो 16 लाक्स में सिर्फ 50,000 का स्टैंडर्ड डिड़क्शन उस पे आप आजाते हैं 15.5 लाक्स और उस 15.5 लाक्स पे जो नए स्लैब है जिसमें 0 to 3 लाक्स जीरो परसेंट है 3 to 6, 6 to 9 पे जो रेट्स है उस पे हम अगर टैक्स कैल्कुलेट करते हैं तो 1 लाक्स सेव इसका कारण सिर्फ यही है कि all tax system में उनके जो डिड़क्शन से वो पूरे के पूरे जो सभी थे यानि कि उनका कोई housing loan नहीं था तो जो डिड़क्शन से वो थोड़े कम थे तो इसके लिए जो benefit आ रहा है rates में वो उनको नए tax system में ज्यादा दे रहा है तो उनके लिए नया tax system less taxable है तो वो वो अपना सकते है आपर हमने सवाल का जवाब दिया पंकर शर्मा के लेकिन हम रुकेंगे छोटे से break के लिए break के उस पार सवाल-जवाब का सिलसिला बरकरार है बने रहे Welcome back आप देख रहें एटी मनीवनों अपना finance minister और यहां पर हमने शुरुआत कर दी है सवाल-जवाब के सिलसिले की जहां पर हम जितना हो सके दर्शुकों के सवालों के जवाब देंगे भले ही वो नई टाक्स ववस्था को लेकर हो या वो अपनी पूरी तरह से financial planning हमारे साथ करवाना चाहते हो हेमन उस्तर की हमारे साथ जुड़ गए है हेमन जी स्वागत है आपका और चलिए हमने दर्शुकों के सवाल जो मंगाए हैं उनमें हमारे एक साहब हैं जिनका सवाल मिले रही हूँ थाक मिल रहे हैं और तीन लाख रूपे हमने निवेश की उसके बाद को साड़े चार लाग से जादा अब तक ये कमा चुके हैं मेरे साथ आर्पी तेवारी जी फोन लाइन पर भी मौजूद है सर नमस्कार सर आपका सवाल हम ले रहे हैं शो पर आपने केवल एक ही फंड पर सवाल पूछना है आपने एसाइपी कर रखी अलबसम निवेश कर रखा है न निपॉन के टैक्सेवर फंड में पैसे लगाए हैं हाँ किया है किया है उसी पर आप सवाल हमको भेजा है आप 5 सार से उसमें निवेशत हैं आपका सवाल क्या है आप इसी में रहना चाहते हैं ये फंड आपके लिए सही है या नहीं है ये पूछना चाह रहे हैं आप नहीं आप कितना कमाना चाहते हैं अभी तो आपने कहा कि आपको ठीक ठाक रिटर्न मिल रहा है उसे खुश भी है लेकिन आपकी मन्शा क्या है इस फंड में रहने की आप जब पैसे लगाए थे लिए वह तो आप कितने साल रुकेंगे उस पर निर्वर करता है सर कितने साल रुकेंगे ऑफ पांथ साल तो आप बने हुए हैं हाँ तो और कितना साल रुखना चाहते हैं मैं एमन जी के पास जाना चाहती हूँ अभी इस सवाल को लेकर एमन जी आपको मेरी आवाज आ रही है तो फिलहाल तो आर्पी तिवारी जी खुश लग रहे हैं इस तरह के फॉर्ण से डिटार्र इंडिविज्जिल हैं हमें पता नहीं है कि उनको ये जो पैसे फिलहाल रिटर्न के तौर पर मिल रहे हैं उसे ये क्या करना चाहते हैं एक टैक्सेवर फंड में इतना लमसम करना क्या सही होगा या इससे बहतर रणनी थी अपनाई जा सकती थी हेमन जी नहीं देखें कविता अगर हम अभी तक की बात करें तो टैक्सेशन के लिए ELSS जो है काफी अच्छी ऑप्शन है इंवेस्टर्स के लिए क्योंकि हम जानते हैं कि equity link saving schemes है obviously इसकी जो investment है वो equity में होती है और इसका जो lock-in period है तीन साल वो बाकी जो options है ATC में उनमें सबसे कम है तो I think उस इसाब से अगर हम देखें ऐसे package तो मझे लगता है ELSS से बहुत ही अच्छी option है अब decision क्या होता है कि आपको यह सोचना है कि तीन साल का जब mandatory lock-in period खतम होता है उसके बाद हम क्या करें देखें उसके दो तरीके हैं देखने के एक तो यह है कि अगर आपका fund जिसमें आप है उसमें अगर आप वो अच्छा कर रहा है तो आप उसमें continue कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि किसी goal में आपकी कुछ shortage है या आप जो investment कर रहा है वो कम है तो उसको वहां पर भी align करके आप उसको long term कर सकते हैं अगर आप उसे performance से खुश नहीं है और आप उसको परफॉर्मेंस देखने का एक तरीका होगा उसको आपको जो उसका जो benchmark है या फिर जो peer group है उसकी average से compare करना होगा क्योंकि market condition obviously important role play करेगी किस तरह से आपका कोई भी equity fund जो है perform करेगा तो मेरा हमेशा यह वालना है कि अगर जिस ELSS में आप बने हुए है वो अच्छा कर रहा है तो कभी ना कभी जो आप निकलेंगे आपको capital gain tax तो देना है तो समय से पहले देने का कोई मतलब नहीं है अगर वो fund अच्छा कर रहा है अगर मैं निपॉन टैक्सिवर की बात करूँ तो एक समय था शायद एक एक एट साल पहले इस fund की performance में definitely हमने देखा था कि वो उतना अच्छा नहीं कर रहे थे पीर ग्रूप के सामने बट पिछले एक एट साल में हमने देखा कि काफी recovery आई है तो अगर वो जो पीरेट था जो अच्छा नहीं कर रहे थे तब वो अगर उस fund में बने रहे तो बने रह सकते हैं के उनका यहां से आगे कितना time horizon है तो यह एक important aspect इनके portfolio के लिए देगा तो मैं छोड़ देती हूं हमेशा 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 हम यह कहते है कि जब tax saving की बात करो जो pre-planned event होते हैं आपको पता है आपको tax देना ही है हम वो जो चीज करते हैं कि साल के आखिर में जाके लंसम invest करते हैं उसको avoid करना चाहिए क्योंकि जब आप equity जैसी asset class में invest करते हैं जिसमें पता है कि सबसे बड़ा risk जो हमें लगता है वो volatility का है तो चाहिए आप retired हो या आप किसी भी stage में अपनी life के मुझे लगता है इस तरह के objective के लिए जब आप invest करते हो जो आप plan कर सकते हो उसके लिए तो आपको systematically invest करना चाहिए उसके दो फाइदे हैं एक तो जो lock-in period है आपका वो तीन सार वो हर installment के लिए उसकी date से शुरुआत होगा दूसरा जो risk हमें लगता है market के अंदर के volatility होगी इन fact उसको आप अपने advantage के लिए turn कर सकते हैं क्योंकि उसमें आपको averaging का फाइदा होता है lump sum में भी obviously प्रोजन कॉंस हैं अगर market पाल लीजिए उपर जा रहा है तो obviously जब SIP invest करते हैं तो आपकी average cost उपर जाती है और lump sum करते हैं तो फिर आपको पूरा market का फाइदा हो टायरे कि LUM सम करते हैं तो फिर आपको पूरा market का फाइदा होता है लेकिन market को predict करना बहुत मुश्किल है तो generally speaking अगर यह combination हो जाए lump sum का और SIP का तो बहुत अच्छा है लेकिन proportion बराबर होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने एक लाख रुपे lump sum डाला और फिर पर 35 या 40,000 पर अपने SIP डाला तो proportion अगर सही हो तो तो I think as a combination यह बिलकुल सही हो सकता है आगे बढ़ते हैं Amit Bidhoria साफ ओन लाइन पर मेरे साथ है Amit जी नमस्कार नमस्ते मैम पूछिए सार आपका सवार मैं कानपुर से बोल रहा हूँ और मैं एक सरकारी सिक्चा कूँ और मेरा सवाल मैं आपको बेजा हुआ है चायद आपके पास होगा जी जी 70 लाख रुपए आपको चाहिए बेटी की शादी के लिए 22 साल के बाद जी जी और पढ़ाई के लिए 30 लाख रुपए 15 साल के बाद 10 लाख के वोमलोन के लिए आपको 20 साल आपको SIP चलानी है 10 लाख का होमलोन है जिसकी यह वाई है मेरी 8 अजार सम्चिक के लिए जी तो उसमें अभी तक कोई पी पूछिए सर हाँ मैं सवाल मैं ये था हमारा कि एक जो लाई से के जीवन सराल पॉलसी है वो मेरी अभी दिसम्बर 22 में 10 साल कंप्लीट कर रही है तो उसको मैं बंद करवाने का विचार बना रहा हूं और एक मोतिलाल ओस्वाल का फंट है मेरे बास उससे एक्जिट होने का विचार हो रहा है क्योंकि इसका जो परफॉमेंस है वो पहले से अभी भी कुछ इंप्रूब नहीं हुआ उसका जो एक्स आई आ रहा है वो 6.3 परशंट है उसको मुझे 910 डेज हो चुके है उसको लिए बात कर रहे हैं जी जी मुटी कैप की जो फ्लैक्सी कैप में करन्वर्ट हो गया है एक्टेंड इंटर्न रेट और रिटन जो उसका है वह 6.3 परशंट है ठीक है तो अभी आपके पास SPI Blue Trip है मिरासिट का इमोजिंग है एक्सेस का मिट कैप है है एच्टी एफसी का स्मॉल कैप है है ना और मुटलाल लगकी तो मेरा सवाल मैड़म यह जो एलाइसी के जो मेरे अमाउंट है उसमें मेरा तीन हजार बासाट रुपय जाता है हर ती तो साल बर में 12,000 के लगवा गए उसको मैं SIP में करना चाहरा हूं तो किस फंड में करूं या इनी जो फंड नहीं में करूं या कोई नया फंड ले सकता हूं ठीक अचल यह आपको बताते हैं कि आपको कैसे आगे बढ़ना चाहिए अर्नव जी बताएं अगर इनको आगे बढ़ना है इन इस केस तो मेरे हिसाब से इनको यह करना होगा कि जो उनकी प्लानिंग है देखिए उनकी existing funds है तो आपको at various points of time तो आपको ऐसे दिखेंगे कि some are performing some are not performing तो flexi cap fund इनका जो है जो perform नहीं कर रहा है तो उसमें वो एक बदलाव कर सकते हैं तो मेरे रिसाब से अगर उस flexi cap category में Canera-Robeco flexible cap में वो जा सकते हैं तो वहाँ पर यह बदलाव कर सकते हैं तो अभी जो उनकी existing SIP चल रही है, मेरे इसाब से उनको इसमें चालू तो रखनी ही चाहिए, दूसरी बात यह है कि जो उन्होंने बताया कि जो उनका insurance policy है, जो अब कहीं सार उसमें खतम हो चुके है, तो उसमें उनकी अगर इसमें जरूरत दिखाई नहीं दे रही है, तो मेरे इसाब से इसका भी वो अगर withdraw कर सकें, तो वहाँ पर भी उनको देखना चाहिए कि उनको कितनी amount मिलेगी, क्योंकि यह उस बात पर निर्वर करता है कि overall policy term क्या है, और policy के जो surrender value है, उसकी क्या बात है, अगर आपको एक बहुत बड़ी रकम इसमें कट रही है as a surrender value, त यहाँ पर आप policy को paid up कर सकते हैं, इसका मतलब यह होता है कि आप ज्यादा premium इसके आगे न बढ़े और न बढ़े, और जो आपका जो sum assured है, वो correspondingly कम हो जाएगा, तो जो उन्होंने spread out किया है in terms of various investments, NPS में है, equity funds में है, तो यह अच्छी बात है, वो उनको चालू रखना चा करने हैं, तो दीरे-दीरे करके जो equity funds में जो रखम जा रही है, उसका भी उनको हर साल बढ़ाना चाहिए. अमित जी, कोई सवाल आपने पोछना है अर्नम जी से? मैडम, यह पूछना था कि जो मैं LIC की policy अगर बंद करूँगा, तो उससे मुझे 12,000 रुपए साल की बचत होगी, तो मैं क्या इस एक्जक्सिन fund में ही इसको निवेश करूँ या मुझे कोई दूसरा fund लेना चाहिए, जिसमें ये 12,000 डाल सकूँ. जी, आपको fund के recommendations दी हैं, अर्नम जी, आप क्या बदलाब बता रहे हैं इनको funds में? मेरे हिसाब से ये जो funds उनके पास है, उसमें अगर उनको add करना है, तो परागपरिक का फ्लेक्सिकैप है, मेरा इसेट का emerging blue chip है, ये सब वो add कर सकते हैं, लेकिन as तो रकम बचत होके आएगी, वो काफी बड़ी नहीं होगी मेरे हिसाब से, तो वो existing funds में डाल सकते हैं, एक additional fund ही इसमें add कर सकते हैं, as per the list. मैडम, मैं ये पुछ रहा था, मेरे पास थाना, SIP मेरी चल रही है, जी, ABSL manufacturing equity, IDFC hybrid equity, HDFC top 100, ICIC approved India opportunity में आपकी SIP चल रही हैं ना? मैडम, इसमें क्या है, कि इसमें 2 SIP मेरी है, वो पासल हो चुके है, तो उसमें 16-17 बसर रिटन है, पासल, पासल में, पर दूसरा जो मैंने 8000 का SIP जो चालू किया है, तो अभी मेरा overall क्या हुआ है, 4 Lakh का total जमा हुआ है, उसमें 3 Lakh मेरा investment amount है और 4 Lakh total हो रहा है, तो एक Lakh का profit है, तो और ये इसको बहुत time हो गया है मैडम, पर अभी profit बहुत ज्यादा बढ़ नहीं रहा है, मेरी investment amount ही बढ़ रही है, ये profit एक Lakh का, वही का वही है. सर, ये आप जो fund आपने एकटा किये हैं, ये आपने किस उदेश से किये हैं? मैडम, वेल्स creation के लिए, 15 साल के बाद मेरे को अच्छी से amount, बड़ी amount चाहिए. कितनी बड़ी? मेरे को 7-7 Lakh लाक रिबे की amount की जरूरत है. चलिए, तो यहाँ पर तो थोड़ा सा दुरूस्त करना पड़ेगा आपके portfolio को. ABSL Manufacturing Equity आपको किसने recommend किया था? दिकास जी? हाँ, हाँ, बोलिए मडम. ये ABSL Manufacturing Equity आपको recommend किसने किया था? ये मेरा जो mutual fund distributor है ना, उन्होंने मेरे को recommend किया था. सारे fund उन्होंने रेक्मेंड किये थे? या, सारे fund उन्होंने रेक्मेंड किये है. उनसे पूछा आपने कि इतना return क्यों कामा रहा है? ये, उनको पूछा पर उन्होंने बोला कि थोड़ा लॉंग टाइम इसको चारो रखना पड़ेगा, ऐसा बोल रहे हो. चलिए. थोड़ा सा यहाँ पर choice of funds को लेकर आपको सीख देनी पड़ेगी. हेमन जी बताएं. आँ, दीए कविता, दो important aspect है. इन्होंने कहा कि इनका जो objective है, वो wealth creation का है. और पहले इन्होंने, मतलब clarity नहीं थी कि time horizon कितना है, तो इन्होंने जैसे अभी कहा कि 15 साल, तो हम मानके चल रहे हैं. तो सबसे important चीज़ यह होती है, कि मैं portfolio में थोड़ा बाद में आता हूँ. पहले यह important है समझना हर निवेशक के लिए, कि जब भी आप invest करना शुरू करें, तो एक आप goal बनाएं, जैसा आप wealth creation definitely goal हो सकता है, एक target बनाएं, जैसा हमने कहा कि 60-70 लाकर पे इनको चाहिए, उससे क्या होता है, कि आप decide कर पाते हैं, कि एक assume rate of return पे कितना पैसा हमें invest करन कि अगर आप 12% का return मानके चलते हो, तो अगर आपको 15 साल में अगर 1 करोड पे कठा करना तो खरी 15,000 पे की investment करनी होगी, और अगर 20 साल में चाहिए, तो फिर 10,000 की investment करनी होगी, तो आप कहीं in between है, तो मुझे रगता है कि शाथ broadly 12,000 की investment है, आपको definitely आपका लक्षय जो है, लेकि उसके साथ में दो important चीज़ है, एक तो यह कि irrespective market condition, आपको अपनी investment को चालो रखना है, दूसरा यह कि आपकी जो fund selection है, वो कैसी है, प्राब्लम आपके fund selection में है, थोड़ी विकार जी, तो थोड़ा सा उसमें आपको changes करने होगी, देकिए दो fund है आपके पास, एक manufacturing fund ह अपर इसले का और दूसरा जो है, ICICI-CF Pru का जो India Opportunity Fund है, यह दोनों के दोनों जो fund है, वो thematic fund बोलते हैं इसको, हलाकि यह sector fund के मकबले में ज़्यादा diversity fund है, लेकि thematic fund के अदर issue क्या होता है, कि इनकी performance जो है, वो erratic हो सकती है, आपके fund जो अच्छा नहीं कर रहे हैं, शाय पिछले एक जट सार में हमने दिखा, market में वालेट रेटी ज़्यादा है, हालनकि आप regularly invest अगर कर रहे हैं, averaging भी हो रहा है, लेकिन उसका फाइदा आपको तब होगा, जब market stabilize होने के बाद यहां से उपर जाएगा, तो मेरा यह मानना है, कि आप तीन fund इसमें आप बदलाव कीजिए, ताकि आपका portfolio जड़ा और consistent बने और शायद ज़्यादा बहतर return आप पा सकें, तो जैसे ABSL का manufacturing fund, वहाँ पे 2000 आप invest कर रहे हो, ICSA Proof का India Opportunity Fund है, वो और IDFC का जो hybrid fund है, क्योंकि जब 15 साल के लिए invest कर रहे हो, तो hybrid fund का मुझे लगता नहीं कुछ जादा मतलब है, तो इसकी जगह में तीन fund में आपको recommend कर रहा हूं, उसमें निपोन इंडिया का multi-cap fund है, जिसमें आप 4000 पे invest कर सकते हो, ICSA Proof का large and mid-cap है जिसमें आप 4000 पे invest कर सकते हो, और एक mid-cap fund, quality mid-cap fund, KOTAC Emerging Equity Fund जिसमें आप 3000 invest कर सकते हो, तो मुझे लगता है ये pull मिला के HDFC top 100 में आप 1000 आप तो इस चार fund में बनाएए, investment बढ़ाना हो, तो भी इनी funds के अंदर भी आप add कीजिए, मुझे लगता है portfolio में थोड़ी consistency जादा आएगी, और जिस तरह का allocation, different segment जो है market के large, bit or small होना चाहिए, वो भी आपके portfolio में आएगा, तो portfolio में बदलाब कीजिए, और जैसा मैंने पहले कह irrespective market condition आपको अपने इस process को continue करना है, एक दो साल अगर fund ने अच्छा नहीं किया, ये बेतर से बेतर fund भी ऐसे phase में आएगे, जब वो अच्छा नहीं करेंगे, तो कारण जाने की कोशिश कीजिए, पिजाए इसके के बहुत जल्दबाजी में उसमें बदलाब करेंगे, तो समझ में नहीं आ रहा, 9 लाग पर 45,000 का tax, 10 लाग पर 22,000 का tax क्यों है और प्रती लाग कितनी tax liability बनेगी, अर्नम जी, देखें जो नई tax system है, उसमें जब tax calculate किया जाता है, तो आपकी income के को ध्यान में रखते हुए, उस पे tax calculate हुता है, like for example, अगर आपकी income 0 से 3 लाग तक है, तो आपके कोई tax नहीं है, यानि कि पहले 3 लाग की income है, वो आपके लिए 0 rate tax, आपको कोई tax बरना नहीं रहा, दूसरा slab आता है 3 लाग से 6 लाग, वहाँ पर जो आपको tax की दर लगती है, वो सिर्फ 5% लगती है, यानि कि इस 3 लाग के amount पर आपको 5% tax बरना पड़ता है, य अगला 3 लाग का slab है, 6 लाग से 9 लाग, उस पे जो rate होता है, वो आता है 10% का, यानि कि इस 3 लाग पे 10% जो आता है 30,000, यानि कि अगर आपकी income 9 लाग तक है, तो पहले 3 से 6 लाग का 15,000, प्लस इस 3 लाग के slab का 30,000, यानि कि आपका tax हो जाता है 45,000, उस पे 4% का health or education sales लगत है, और वो आपकी final tax liability होता है, अब मान लीजिए आपकी income 9 लाग नहीं, 10 लाग, अब जो 10 लाग है, वो अगले slab में आता है, यानि कि 9 से 12 लाग का slab है, उस पे जो rate है, वो बढ़के 15% हो गई है, तो यानि कि ये जो additional amount है, जो आपको 9 से 10 लाग में, जो 1 लाग का additional amount है, उस पे आप 15% यानि कि 15,000 का additional tax आजाएगा, यानि ये आपका अब tax हो गया 60,000 और उस पे आपको 4% का stress लगेगा, तो उस इसाब से आपका final tax liability हो गया, तो आपको tax इस तरह से गिनना है, कि जहाँ पर भी आपकी final income आके रुकती है, उस वहाँ तक पहुंशते आपको हर एक slab में कितना आप पे burden आता है, वो calculate करके उस पे आपको 4% का stress लगाना है, और फिर आपकी final tax liability आजाती है, तो इसी लिए ये जो rates है, वो इस तरह से समझने हैं, हर एक slab का एक specific rate है, और आप जिस slab में आते हो, आपको पूरी income पे वो rate नहीं लगता, आपको हर एक slab पे उ ही होती है, तो इसलिए क्या होगा कि मान लीजे कि आपकी आए अगर taxable income 15 lakhs भी है, तो 15 lakhs पे जो last slab है, उसका rate of taxation है 20%, और अगर आप total zero से शुरू करनके आप 15 lakh की पर नए tax system में अपना tax की नहीं तो देर लगाता है, यानि कि actually आपका overall income पे rate आए साता है 10% पे, तो क्योंक 15% वो rate को average out कर देते, तो यह दियान में रखना है आपको tax calculate रपने साथ, आगे बढ़ते हैं और हेमन जी अगला सवाल है धनन जय का और NPS के जरीए 50,000 का ये निवेश करते हैं, नएस lab में क्या section 80 CCD 1B के तहत इस पर छोट मिल पाएगी? कविता, unfortunately अगर ये new regime के साथ जाते हैं, अगले साल से तो definitely वो जो चूट उनको पहले मिल रही थी, वो वहाँ पे नहीं मिलेगी, जो basic purpose है, new regime का वही है, कि उसमें आपको जैसे standard deduction दिया गया है, वो आपको मिलेगा, और अगर आप specifically ATCCD 1B की बात कर रहे हैं, तो जो नया tax regime अभी जो union budget में अनॉंस हो है, उसमें आपको उसके उपर कोई छूट नहीं मिलेगी, अर्णव जी, आनन्द का सवाल है, 12 से 15 लाग के bracket में ये है, और 10 लाग का कुल निवेश करते हैं, कोई home loan नहीं है इनके पास, अब ये नए tax regime में अगर आ जाते हैं, तो इने कितना tax द नए system में आप कितना deduction लेंगे, उसका कोई सवाल ही नहीं आता, तो कि आप section ATC के पुराने system में जहां पर भी निवेश करें, आपका EPF हो, आपका insurance premium हो, आपका ELSS हो, या इवन आपका NPS हो, तो ये सब आप अगर section ATC में पहले लेड लाग लेए हैं, नए system में इसका कोई आ debt deduction का benefit मिलता है, तो ये deduction की बात है, तो ये आपको नए system में उसको गिनना ही नहीं है, तो आप मान लीजिए कि even if इनकी income 15 लाग है, तो जैसे मैंने अभी बताया था, 15 लाग पे अगर आप नए system में tax calculate कर रहे हो, तो आपको 1.5 लाग का tax आता है, उस पर 4% का आपको stress लगे और इसमें ये आपको बढ़ना होगा, ये आपके जो आपने TDS हुए है, tax deduction at source, उसके सामने adjust होगा, अगर आपने कोई advance tax बढ़ा हुआ है, तो उसके सामने adjust होगा, और फिर जो final liability है, वो अगर कोई outstanding है, तो वो आपको बढ़नी होगी, और अगर outstanding liability नहीं है, और आपने शा चलिए, और सवाल है, शो में जो हमें लेने हैं, लेकिन उससे पहले, budget 2023 में market link debentures पर भी tax की तस्वीर साफ की गई है, अब इन हे debt securities की तरह देखा जाएगा, long term capital gains के बजाएन पर short term capital gains tax लागू होगा, और इसका प्रभाव मुखे रूप से high net worth individuals पर पढ़ेगा, सवाल यह आपर यह है कि इन बातों का निवेशुकों के लिए क्या मतलब है, तो हीमन जी, जो MLD में अब tax का जो treatment बदला है, इसे आप कैसे देखते हैं और निवेशुकों को अब कैसे इसको समझना चाहिए? दिखे कविता मैं कहूंगा कि अगर हम MLDs की बात करें, तो basically यह जो product है, वो जदातर H&Is उसमें invest करते हैं, obviously वहाँ पे जो tax में changes किये गए हैं, उससे क्या होगा कि आपका holding period कुछ भी रहे, उसमें जो भी आपके gains होंगे, वो long term नहीं माने जाएंगे, वो short term माने कि जब उसको आप debt instrument की तरह मानते हैं, और अगर short term capital gain होगा, तो आपकी income जो applicable tax rate है, उसके उपर tax लगेगा, तो obviously आपकी जो return का काफी बड़ा हिस्सा, especially अगर हम बात करना हैं कि इसमें जादा तर H&I investors invest करते हैं, तो आपकी जो returns का काफी बड़ा हिस्सा जो है, वो taxes में च काफी लोग invest करते भी हैं, तो क्यूंकि tax benefit चला गया है, short term capital gain होगा, चला तो नहीं गया है, obviously वो अभी उतना attractive नहीं रहेगा, उस tax return में काफी फरक पड़ेगा, तो मुझे रगता है कि इने में हम कह सकते हैं कि जो attractiveness थी MLDs की, ये tax aspect आने के बाद वो काफी हद तक काम होग पर है, इन्हें 25 साल में चाहिए 3 करोड रुपए, अरुन गुडीवनिंग, धन्यवाद आपने सवाद हमें भेजा है, बताइए, पहला तो मेरे को 7 लाग चाहिए, 5-6 साल बात कार के लिए, और मेरे चिल्डर एड़ेशन के लिए 50 लाग चाहिए, आफटर 17 अर, और चिल 31,000 है, वान्थली सिफ दो जार पे है, मैं लास्ट बन ये स्टार्ट किया है, और मेरे मुच्वाद साथ जार की सिफ जाती है, और मैने अबरी ये स्टैप एफ किया है, दस प्रसेंट का, ठीक है, बेरी जो जी, मेरे जो ए प्लान है, प्राग पारी के है, दो जार पे का, और आएजी आएजी निटी फिक्ती दो जार पे, और एक्सिस ग्रोथ उपरचुनिटी हजार पे, कोटेग अमर्जिग मिटकेब हजार और कैनरर वोको जार पे मैं, ओके ये लास्ट मैं सिक्स मन से कर रहा हूँ, मैं टोटल जो मेरे अर्ट नाइन थॉजंड हो गया है, ठ और अमीरा एमर्जीम लिएचिप 2000 पे और PGIM वीटकेफ 1000 अरबेकम है, ठीक है, ओके, इसका भी मैं स्टेपव एक 10% अब जीए, ठीक है, और आप अगर टाक्स रजीम की बात करें तो आप उदाने टाक्स रजीम में ही रहेंगे या आप शिफ्ट हो चुके हैं नई में? न इनके कैलकुलेशन मेरे पास है नहीं क्योंकि यह डीटेल्स ही नहीं है मेरे पास तो, ओके मंझी, क्या यह सवाल आपके पास है? जी जी नहीं करें तो, अल्राइट, तो मैं बता देती हूं, आम दोनों ही बारी-बारी करके इसका जवाब दे सकते हैं, देड करोर हैं, तो इनके पोर्टफोलियो में हैं, पराग पारे का फ्लेक्सी कैप, आइसाइसाइए प्रू, निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स, अक्सेस ग्रोथ ऑपरचुनिटी, कोटक, इमर्जिंग एक्विटी, कैन और रबेको का स्मॉल कैप है, और इसमें यह SIP कर रहे हैं और इसमें यह कर रहे हैं लगभग 5,500 की इनकी SIP है, इन्होंने कुछ 17 साल, 28 साल के बाद के लक्षे भी अपने आख रखे हैं, जहां पर बच्चों की एजुकेशन और मैरिज के लिए इनको पैसे चाहिए, NPS में भी यह निवेश कर रहे हैं, 31,000 का, बताएं, अर्नव ज देखे हैं कि जो इनको अलग-अलग गोल के लिए चाहिए, तो मेरे इसाब से इनका जो एक्जिस्टिंग निवेश है, वो इसके लिए थुड़ा कम पड़ेगा, तो इसको बढ़ाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यह जो गोल इन्होंने सेट किये हुए हैं, वो खास करक में उसमें दो चीजे होगी, पहली बात एक कि जो गोल का सम है बाइट सेल्फ फड़ा लार्ज है, तो उसके लिए आपको एक लार्जर अमाउंट चाहिए, दूसरी बात यह कि क्योंकि गोल लंबे जा रहा है, 17 साल, 18 साल, तो आज की तारीक में उन्होंने जो फिगर सेट किये है, वो मेरे इसाब से शायद इंफलेशन को ज्यान में रखते हुए कम भी होगे, तो उसको भी उनको बढ़ाना पड़ेगा, तो इसलिए जो एक्जिस्टिंग अमाउंट आ रही है, 7,000 और 5,500 की, वो मेरे इसाब से इस इन गोल के लिए इनफ नहीं होगी, पर अच् कोई तकलीफ नहीं होगी, आते हैं दूसरे मुद्धे पर, जो है कि उनके एक्जिस्टिंग फ़न्स की तरफ, तो उन्होंने जो एक्जिस्टिंग फ़न्स अपने पॉर्टफोलियों में शामिल किये है, small cap, mid cap, flexi cap, वो सभी दो चीज़े इसमें है, एक तो कि spread out अच्छा है, यानि कि balance portfolio है, क्योंकि हर एक market cap का इसमें समाविश हो चुका है, दूसरी बात ये है कि जो funds उन्होंने select किये है, वो भी अच्छे consistent good performance है, अपने अपने category में शायद top पे नहों, लेकिन जब भी आप कोई भी portfolio बनाएं, तो ये ज़रूरी होता है कि आप consistent funds को choose करें, टाक अपनी over a longer period of time ये एक अच्छा performance दे और at least अपने benchmark से ज्यादा return देता जाए, तो उस हिसाब से funds अच्छे है, उनको अपने और अपने वाइफ के portfolio में जो भी funds है उनको चालू रफना चाहिए, और ये जो आगे की रकम जो बढ़ाते जाएंगे, वो existing funds में ही बढ़ाते जा और उसी से अपने वो गोल की तरफ आगे बढ़ सकते हैं, आरोन, all the best आपके investment के लिए उमीद करते हैं कि आपको सला समझ में आ गई हो और इसी के साथ हमारा समय भी खतम हो गया है, इमन जी आपका, अरिनव जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने समय निकाला जर्श झाला जो जड़ एसी को पराइग धन्यवाद